नमस्कार एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है क्लास तेन्थ सोसल साइंस जियोग्राफी चेप्टर सिक्स विनिर्मान उद्योग में जिसका इंपोर्टेंट MCQ आज मैं आप सभी को बताने वाला हूँ तो आईए सुर्वात करते हैं सबसे पहले MCQ से सबसे पहला MCQ मारा कहता है सलेम किस राज में है तो सलेम जो है वो तमिलनाडू में है ओप्षन बी जो है इसका सही उत्तर है सलेम तमिलनाडू एस्टेट में है अगला प्रश्ण हमारा कहता है भोपाल गैस त्रासदी किस वर्ष हुई थी तो भोपाल गैस त्रासदी जो है वो 1984 में हुआ था option B जो है इसका सही उत्तर है अगला प्रश्ण हमारा कहता है इसमें कौन उद्योगों की इस्थिती का प्रभाव कारक नहीं है तो जनसंख्या जो है वो उद्योगों की स्थिती के प्रभावकार को में नहीं आता है option A जो है इसका सही उत्तर है अगला प्रश्ण है किसको की अस्थापना किस बर्स होई थी तो किसको की अस्थापना 1907 इस भी में होई थी option C is the right answer option D जो है जो है यहां पे सही उत्तर है हुगली और ज्योगी परदेश का केंद्र है कौन सा तो कोलकत्ता और हावरा चीनी उत्पादन में अग्रणी राज्य कौन से हैं तो देखें चीनी उत्पादन अर्थार सुगर को उत्पादन करने में सबसे जो अग्रणी राज्य है वो उत्तर परदेश को माना जाता है उत नहीं है, कोयमबटूर नहीं है, कोरबा नहीं है, महराष्ट जो है इसका सही उत्तर है, option B is the right answer, इसमें कौन इसपाथ केंद्र समुंद्र के निकट है, भद्रावती जो है, वो समुंद्र के निकट का इसपाथ केंद्र माना जाता है, option A is the right answer, अगला प्रस्ट मारा कहता है, बॉक्साइड का उप्योग किस उत्योग में होता है, बॉक्साइड का जो उप्योग है, काम है, वो कहां पे होता है, तो भारतिये लोहा एवं इसपाथ कंपनी, इसको के अंदर होता है, बॉक्साइड का उप्योग, option A is the right answer, अगला प्रस्ट में तामबा गलाने का आधू सबसे पुराना है, तो जमालपूर का जो रेलवे वर्क्साप है, जहां पे रेलवे का काम किया आता है, वो एसिया का सबसे पुराना वर्क्साप माना जाता है, option D is the right answer, निमलिखित में से कौन उद्योग सार्वजनिक छेतर के अंतर गता आता है, तो बॉकारो और लोह इस पाती दोग जो है, वो सार्वजनिक छेतर के अंतर आता है, option C जो है इसका सही उत्तर है, अगला प्रश्ण मारा कहता है, पहली आधूनिक सूती मिल मुंबाई में अस्थापिक की गई थी, क्योंकि मुंबाई एक पतन है, मतलब मुंबाई के अंतर आपको पता है कि अंतर का इलाका है, तो वहाँ से चीजों को उस समय आने ले जाने में कोई दिक्कत नहीं होती थी, एक कपास उत्पादक छेतर के निकट इस्तित है, इसके आसपास कपास की खेती बहुत ही अच्छे से होती थी, इसलिए भी यह एक कारण है, मुंबाई में फूजी अगर किस उद्योग के लिए प्रसिद है, तो अख़बारी कागज के लिए जो न्यूज पेपर हम लोग यूज करते हैं, उसके जो पेपर होते हैं, वो बनाया आता है नेपा नगर में, इसलिए अख़बारी कागज के लिए फिमेस है, option C जो है, इसका सही उत्तर है, भद तो गुर का उद्योग जो है, जो गुर बनाने का काम होता है, उसका उद्योग जो है, वो छोटे पैमाने का उद्योग माना जाता है, option C is the right answer, अगला प्रशन है, गन्ये के 10 टन रस कितनी चिनी बनाती है, अगर गन्ये से आपने 10 टन रस निकाल लिया, उसका जूस बना ल निर्मान किस प्रकार के उद्योग का उदाहरन है, छोटे पैमाने का उद्योग है, यह आभूशन, जो निर्मान की जाते हैं, जो गहने बनाए जाते हैं, वो छोटे पैमाने का उद्योग है, option C is the right answer, अगला प्रश्ट है, महराष्ट का चीनी उद्योग, गुजरात का अ बस तो उद्योग का कार खाना नहीं है, option A जो है इसका सही उत्तर होगा, भारत का कौन सा नगर, electronic उद्योग की स्रेणी में आता है, तो देखिए, electronic उद्योग में यहाँ पे बैंगलूरूरू आता है, पूने भी आता है, तो option A, B और C, B और D दोनो इसका सही होगा, तौक जो है, वो electronic उद्योग की अंतरगत आते हैं,